बजेट में जिन नए रिफॉर्म्स का एलान किया गया है वो अर्थ व्यवस्ता को गती देने, देश के प्रतेक नागरिक को आर्थिक रुप से ससक्त करने और इस दसक में अर्थ व्यवस्ता की नीव को मजबूत करने का और गती देने का काम करेंगे रोजगार के प्रमुक्षेत्र होते हैं एग्रिकल्चर, इंफरस्रक्चर, टेक्स्टाईल और टेक्नोलोजी Employment Generation को बढ़ाने के लिए इन चारों पर इस बजेट में बहुत जोर दिया गया है किसान की आयद दोगुनी हो, इसके प्रयासों के साथ ही 16 एक्षन पॉइंक्स बनाए गए हैं जो ग्रामिन खेत्र में रोजगार को बढ़ाने का काम करेंगे बजेट में क्रिशिक खेत्र के लिए इंटीग्रेटेड एप्रोच अपनाई गई है जिससे परामपरागत तौर तरीकों के साथ ही होटिकल्चर, फिशरीज, एनिवल हस्बंडरी ऐसे एक्षेत्रों में बैल्व एडिशन बढ़ेगा और इससे भी नवजवानों के लिए रोजगार के नए आउसर पैदा होंगे ब्लू एकानामी के अंतरगत युवाओं को फिस्ट प्रोसेसिंग और मार्केटिंग छित्र में भी नए आउसर मिलेंगे टेक्निकल टेक्स्टाइल के लिए नए मिशन की गोश्णा हुई है मैन मेड फाइबर को भारत में प्रोडूस करने के लिए उसके रो मोट्यूर के ड्यूटी स्ट्रक्चर में रिफॉर्म किया गया है इस रिफॉर्म की पिछले तीन दसकों से मांग हो रही थी आईश्वान भारत योजना ने देश के हेल्थ सेक्टर को नया विस्तार दिया है इस सेक्टर में हुमन रिसोर्स उसके डेवलप्मेंट डॉक्टर हो नर्स हो एटेंडेंट हो इसके साथ ही मेडिकल डिवाइस मेनिफेक्टिन का बहुत बड़ा स्कोप बना है इसे बढ़ाने के लिए सरकार द्वारा अनेक नए निर्णे लिए गए है टेक्नलोजी के एक शेत्र में एम्प्लोमेंट जनरेशन को बढ़ावा देने के लिए इस बजेट में हमने अनेक योजना बद्द रूप तरीके से प्रयास किये है नए स्मार्ट सिटीज हो, इलेक्ट्रानिक मैनुफैक्टरिंग हो, डेटा सेंटर पार्स हो, बायो टेक्नलोजी और कांटम टेक्नलोजी जैसे खेत्रों के लिए आवसे जो भी पॉलिस इनिसिटिव लेने चाहिए, वो लिये गए हैं इसके द्वारा भारत ग्लोबल वैल्यू चेन का एक अभिन्न अंग बनने की तरफ मजबूती से आगे बढ़ेगा बजेट में युवाओं के स्किल डेवलेपमेंट को लेकर भी इस बात पर बल दिया गया है कि जिस प्रकार के आधुनिक भारत के निर्मान में जो जो skill की जरुरत है उस focus को बल दिया जाएगा और skill में भी area को focus करने के combination पर बल दिया जाएगा जैसे degree courses में, entrepreneurship, local bodies में, internship और online degree courses की भी व्यवस्ता का एलान किया गया है बारत से जो युवा, नोकरी के लिए विदेश जाना चाहते हैं, उनके लिए bridge courses की व्यवस्ता भी की जा रही है एक्सपोर्ट और MSME सेक्टर, employment generation को drive करता है budget में, export बढ़ाने के लिए, अनेक नई गोशनाओं के साथ साथ, हर district को export हब बनाने की दिशा में, एक बहुत बढ़ा महत्वा कांशी, योजना का इसमें निर्णे लिया गया है छोटे उद्यमों की financing के लिए भी कई नई पहल हुई है आदुनिक भारत के लिए, आदुनिक infrastructure का बहुत ही महत्व है infrastructure का खेत्र भी employment generation का बहुत बड़ा अधार होता है यह सब कोई जानते है सो लाग करोड रुपिये से पैंसट सो प्रोजेक्स का निर्मान बड़े पैमाने पर रोजगार के अवसर तो बढ़ाएगा देश के विकास के हर क्षेत्र को वो एक नई ताकत देगा नेशनल लोजिस्टिक पॉलिसी से भी व्यापार, कारोबार और रोजगार तीनोग शेत्रों को लाब होगा देश में सो एरपोर्ट विक्सित करने का लक्ष सामान्य मानवी की हवाई उडाइन को नहीं उचाई देगा भारत के परेटरन सेक्टर के लिए ये इन्फास सेक्टर बहुत आवशक है और टूरिजम से कम पुझी निवेश से अधीक रोजगार की अधीक इन्कम जनरेशन की संभावनाय होती है इन्फास सेक्टर के शेत्र में हम स्टार्ट अप्स के जरिये और प्रोजेक्ट डेवलप्मेंट के जरिये युवा उर्जा को नई ताकत देंगे टैक्स स्ट्रक्चर में मुलभूत बढ़लाओं के कारण भारत में अनेक सेक्टर्स में वेल्यू एडिशन की संभावना भी बढ़ेगी एम्प्लोईमेंट के लिए इन्वेस्टमेंट सबसे बड़ी आवशक्ता होती है और प्रमुख ड्रावर होता है इस दिशा में कुछ अइत्याजिक कदम उठाए गए है बॉन्ड मार्केट को मजबूत करने के लिए और इन्वेस्टेक्टर की लॉंग टर्म फाइनसिंग के लिए प्रबंद किये जा रहे हैं डिविडेन डिस्टिबिशन टैक्स डीडीटी उसको हटाने के कारण कंपनियों के हाथ में 25,000 करोड रुप्या आएंगे जो उनको आगे इन्वेस्टमेंट करने में मदद बाहर के निवेस्टम भारत में आकरशित करने के लिए विभिन टैक्स कंसेशन भी इस बजेट में दिये गए हैं स्टार्टप्स और रियल एस्टेट के लिए भी टैक्स बेनिफिट दिये गए हैं यह सभी फैसले अर्थे वबस्ता को तेजगती से बढ़ाने और इसके जरिये युवाओं को रोजगार के नए अफसर उपलब्द कराएंगे अब हम इंकम टैक्स की वबस्ता में विवाद से विजवाद के सफर पर चल पड़े हैं हमारे कंपनी कानुनों में जो अभी कुछ सिविल नेचर की गलतियां होती है और उसमें कई सानों से क्रिमिनल एलिमेंट है एक प्रकार से परिशानी का कानुन है सामने नागरी को उन्हें अब डी क्रिमिनलाइज करने का एक बहुत बड़ा फैसला किया गया है इसके साथ साथ टैक्स पेर चार्टर के द्वारा टैक्स पेर्स के अधिकारों को स्पस्ट किया जाएगा दुनिया में शायद बहुत कम देश हैं जहां पर टैक्स पेर्स चार्टर की कल्पना की गई है भारत आज एक प्रगतिशिल कदम उठा रहा है MSME से जुड़े छोटे उद्दमियों पर हमारी सरकार ने हमेशा भरोसा किया है हम नागरीकों पर विश्वास करने माली सरकार है अब पांच करोड रुपिय तक के टर्न ओवर पर आडिट की आवश्यक्ता नहीं होगी चार्टर एकाउंटर के सर्टिपिकेट की जरुप नहीं पड़ेगी पहले ये सीमा एक करोड रुपिय तक ही थी अब इसे पांच करोड कर दिया गया है एक और पड़ा फैसला डिपोजीटर्स इंशॉंस को लेकर हुआ है बैंकों में और ये खास करके मद्यमबर के लिए होता है निम्न मद्यमबर के लिए होता है वो अपने जीवन की पूंची को बचा के रखता है और कभी संकट में पढ़ जाता है बैंकों में उनका पैसा सुरक्षित है ये विश्वाद दिलाने के लिए अब deposit insurance की सीमा एक लाख रुपिये से बढ़ा कर पांच लाख रुपिये कर दी गई है मतलब की एक प्रकार से जो छोटे depositors होते हैं 98 to 99% लोग इससे सुरक्षित हो जाएंगे minimum government, maximum governance की commitment को इस budget ने और मजबूत किया है faceless appeal का प्रावधान, direct tax का नया और सरल structure, disinvestment पर जोड, auto enrollment के जरिये universal pension का प्रावधान, unified procurement system की और बढ़ना, ये कुछ ऐसे कदम है जो लोगों की जिंदिगी मैंसे सरकार को कम करेंगे, नागरिकों की शक्ती बढ़ाएंगे, समाज ताकतवर होगा और उनकी ease of living को, ease of living के हमारे मकसद को कई कदम आगे ले जाएगा, maximum governance की दिशा में एक लाख ग्राम पंचायतों में अंगनवाडी, school, health और wellness center एवं police station को brown band connectivity से जोड़ना एक एहतियासिक शुरुवात होगी, और इसके दूर सुदूर के छोटे गावों में भी long distance education के द्वारा गरिब से गरिब बच्चे को, आदिवासी बच्चे को, दलित बच्चे को अच्छे से अच्छी सिक्षा देना संबव होगा, आज सरकारी नोकरी के लिए युवाओं को कई अलग-अलग परिशाय देनी होती हैं, नोकरी के लिए साल में ट्रावेलिंग करता है, अपने गाउं से सेंकडो किलोमेटर दूर एक्जाम देने जाता है, बार-बार वो एंट्रन्स नोकरी के लिए परिशाय देता रहता है, इस विवस्ता को बदल कर अब नेशनल रिकूर्टमेंट एजन्सी द्वारा लिए गए ओनलाइन और वो भी डिस्ट्रिक्ट में कॉमन एक्जाम के जरिये नियुक्ता की जाएगी, एक ही एक्जाम होगी, बैंक वाला भी उसका उप्योग कर सकता है, रेलिवे वाला भी उप्योग कर सकता है, सरकारी अन्य विभाग भी उप्योग कर सकते हैं, इसके कारण विवकों को बार-बार अपना समय इसकाम में नहीं लगाना होगा, किसानों के लिए अपने उत्पादों को सही तरह से मार्केट कमने और ट्रांस्पोर्ट के लिए किसान रेल और कुरुशी उडान के द्वारा नई व्यवस्ता बनाई जाएगी। मुझे विश्वास है कि ये बजेट इनकम और इन्वेस्टमेंट को बढ़ाएगा, डिमांड और कंजम्शन को बढ़ाएगा, फाइनेंशल सिस्टम और क्रेडिक फ्लो में नई स्फूर्ति लाएगा। ये बजेट देश की वर्तमान आवश्रक्ताओं के साथ ही इस दसक में बविश्य की आपेक्षाओं की भी पूर्ति करेगा। मैं एक बार फिर देश को, निर्मलाजी को और वित्रमंत्रालाई की टीम को इस बजेट के लिए बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद।